जी वन नेशन, वन एलेक्षन का कंसेप्ट जो भारत सरकार के द्वारा लाई जा रही है और असमा बहुता लगता है विशेश सत्र जो परल्यमेंट का होना है उसमें उसको इंडोर्स भी करह जा सकता है हम समझते हैं इस देश के लिए बहुत अची चीज है उनईशो सहेताल कि एक वार लोक सवा का चुनाव या वियान सवा का अलगल होता है तो छे महिना पहले से वहां आचार सहीता लग जाता है आचार सहीता लगने के कारण होता है कोई काम नहीं होता है सब काम पेंडिंग हो जाता है तो पांच साल में दो आरीश पर करकी प्रिश्टिती कि कितना काम हर्ज होता है इसलिए काम के हित्में अगर ये निली yağ जाता है तो हम तो फूरते स्वागत जोग है इसtra expenses और हर गरीब को स्वागत करना चाहिए क्यंकि काम तो हर्ज होता है गरीबियों का बलकर बलकर लोग तो एन केंप, पकारिन अपना काम करवा लेता है वो जब अचार सहीता रहता है उसके बावजूद हुई लेकिन गरीब टपके के लिए ही होता है कि अचार सहीता है काम नहीं होगा तो यतना विकास का काम हो चाहे और सब का काम हो सारा काम सिथिल हो जाता है अब उस चीज को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने अगर नेने लिया है कि हम इसको पारिद करावेंगे तो काबले तारिफ है हमारे हिंदुस्तानी अमामोचा के बच्चा-बच्चा करते काइकाद करता इस नियम को जरूर इंडोर्स करने के लिए परधान मंतरी नेन्द मोडी जी को धन्यवाद देते हैं और दूसरे तब क्य कि तो आपनी में और अपनी अपने नहीं बोलना है त नितिश कुमार का अमरा समाप्त हो गया अब और नितिश कुमार नहीं है 2005 से 2010 ड्समेश हो आज वी चीपर मेरी बन गये हैं अज जिस पार्टी में है उसका लोग कहता है की वरण नेशन वरork में वीच्टत होना कि अगर है ऐसा तो पहले क्यों नहीं करवाते हैं मार्स वाले लोग होते हैं इस प्रकार से धन आर्जन की बात आई है तो जो बोल रहे हैं कि आने इन कि है उसी को पहले माठ लें ठीज फूजिबल नहीं है एक डाक्टर है डाक्टर की कमाई होती है और और एक कौंपॉंडर है दोनों के श्तिति केशे एक रहे descriptive enough एक डाक्टर है एक क्लास फोर है उदोनों का एक कमाई केसे एक तरह से रहेगी आँ ठीक है उसके इज़त पर कुछ कमी नहीं नहीं होनी चाहिए क्यों कमपॉंडर है या असरफाई मेर्दूर है तो इसलिए हेडिस्ट को चाहिए एक जज है एक जज को जो मिलता है अगर वह भी वहां का एक शपराशी को मिले तो क्या ही है फी जो अच्छा है यह चीज तो यह आप उखारी को बात तक गलबला करके लोगों को चाहते हैं कि समाद को कैसे हम बर्गलावें तो बर्गलाने से कुछ नहीं होगा और आज देख लिया गुमरी में उन्लों ट्राई किया था कि साथ हम लोग एक निता चुल लेंगे और नहीं चुला और उसके दिमाग में बना दी है तो सब लोग के दिमाग में बात बनती है कि निती नेल वह मोदी जी दो हजार परचीस चोविस में निश्चित रुप में हिंदुस्तान के प्रधान बंती अगेर बनेंगे और उसका कारण भी और भी है एक तो देखा कि चंद्रियान तीन कीजों सफलता हमको मिली समुच्चे संसार अस्तब्द है कि जिस देश में गरीवी की बात कही जाती है आज हो चंद्रियान थिरी को जाकर कि वहां कह रहा है और वहां काम कर रहा है उसका रोबेट गुम गुम क करेगा इस सब के बूते की बात नहीं है इस प्रकार से साइंस के चित्र में और विकास के चित्र में तो आपको कहा पहले भी कहा है हम लोग ने कि जहां हिंदुस्तान के अर्थिक व्वश्था संसार में तेरहमा चोड़ामा पर थी अब माच्वा पर है और आप देख करेंटे में कहीं कही रहते हैं लेकि पाच्वों फॉडीर बराबर नहीं रहता है और देलिकिन बाइन लार्ज लोग बनाया है जिसको घमंडिया पार्टी हम लोग करते हैं वो लोग सब घबराए हुए है आपस में हुआ ना उज देन किसी की भी बात मामता जी मानने को तयाद नहीं तो क्या है सब को मानने मामता जी को प्राइम मिनिस्टर तो साइद ऐसा नहीं होगा कांग्रिस अपना हिसाब में है तो उसी प्रकार से अनलोग भी हैं जो मूबाय हुए हैं कि हमको प्रामिनिस्टर का कैंडिट बनाती है जाए तो जहां चार धड़ा पांच धड़ा है तब एक देखिएगा आगे जा करके क्यों लोग यही करेगा कि भाई अभी नहीं चार सो जाता है पटका जाता है तो उठके लेज़ार के करता चा ठीक है अवरी हम लोग पटक देंगे यही तक दिन लोंके सामीम लाटू के मंतरी के पूत्य नहीं को और टेंग्व ऐघ्ल जाम को तेंग्व भेख स 11 ता के फोती है थार्म कि बाद इहां तक होती है तो हम पर किहीं पूजा है महाद्उमगानी ने कहा सघाक इपकित वात या अस्था की बात है तो नहीं ने उत्षवकार की बात कहिए उस्वत कोई परतिकरिया नहीं होनी हम ले उनके अपनी बात इसके चलते संवाल सनातन धर्म में एक आस्ता लोगों का है और उसके आधार पर बहुत सारा सिस्टम और डिसिप्लिंग शासन इंडुस्तान में तयार है और कौम चल रहा है अलाके आगे आने के बाद जो मनुवादी विवस्था आई है उसमें कहीं न कहीं करवड़ी आई है इसके चलते कुछ लोग बोलते हैं लेकिन बावजूद उसके हम लोगे मानते हैं कि किसी के आस्ता के साथ खिलवार नहीं करना चाहिए बहुत लोग यहां मीटी को पूजा करते हो कोई कहता है मूर्ती को पूजा करते हैं तो कहें कि मूर्ती को पूजा मत करो यह ही है इस देश की उन्हें से विशेस्ता कि हाँ हर मत्य भीनिता में ही एकता है और हर तरह के लोग है जो अपनी काम को अपना काम को करते हैं अदिक लगते हैं सराव से दो लोगों की मौट भी है आज नहीं आज भी हो रही है कल भी होगी पर्चू होगी अमनाही नहीं साइद लगता है कि आप उस चीज को नहीं देखे हम कल देखा है सराव चे मौत तो हुई है और खुले सराव का बजार लगा हुआ था उस बजार की जड़ चर्चा है तर्वों त्रवं टिकों पकड़ा का कि लोग गया मतलब सब्जीयां बिकति थी उस तरह से शराव भी परुशी जा रिए बेची जा रिए तो यह तो सब कोई कहता है कि हाँ सराब की धजिया बंदी के धजिया उल रही है और सराब बंदी के नाम पर गरीबों को जिल भिजा जा जा रहा है हम तो बार बार कहते हैं कि सराब बंदी में जितने भी लोग पकड़े गए हैं सब गरीब टपके के लोग हैं उन पर मुकदमा पापस सरकार ले करन हुआ है उससे हमारे हजार लागों लोगा अधियल में हैं उनके बाल बच्छे बाहर में बिड़ारा है उनको मुक्त करने की बिवस्था हम लोग करें देखें वो तो ने कि इसी से इसी में उनके बड़ापन मानी जाती है ओओ कोई एथिकल बात बोल नहीं सकते है लालो इसी जाते हैं पंड्रोस है कि नहीं सिर्फ इसी तरह की बात बोल करके जनता को यह करते रहे हैं सब दिन आईदार बहगोन कि वाद़ाज है ठीक है सेहत उनका ठीक हो रहा है हम भी चाहते हैं रहे ठीक लेकिन वो अपनी बात जो बोलते हैं जिसको हम कर सकते हैं कि गौवाली बात होती है और उसी सो समझते हैं कि हम पोपलर होंगे तो इसी लिए उन्होंने कहा नरेटी पकरने का क्या मतलब है नरेटी पकरने का मतलब होता है ग्राइभ बाठाइब जाने करेंगे उनपर रवाव डामेंगे हम इस हम एक बार कहा ह हुदा कि डाक्टर लों का हात का अप का लिए है को गड़ाय ने का नेटेटी पकड़ने का मतलब है हम उनके जो भी या है उसको हम दोस्त करना चाहते हैं तो यह इनकी अपनी व्यक्तिक अवे अपहिए नहीं भागा नहीं बादेवे